Peddapalli असेंबली हलके के जितने भी हमारे मुसलमान बुजुर्ग हैं और भाई बहन हैं, मैं आप लोगों को सलाम करता हूं। आप तमाम से अदबन गुजारिश करता हूं कि मनोहर रेड्डी साहब को Peddapalli का रुकन असेंबली फिर एक बार बनाइए। वो इसलिए जब तेलंगाना के लिए हम जद्दोजहद कर रहे थे उस समय भी मैं Peddapalli में आया था। मैं कह रहा था उन दिनों में हमारे जंग में नेकी है, नीयत है, इंसाफ है। अल्लाह के घर में देर है लेकिन अंधेर नहीं है। और Allah Ka Karam Hua Telangana Riyasat Haasil Hua. अल्लाह के करम से ही 10 साल में बहुत ज़्यादा तरक्की भी किया। मैं एक ही मिसाल बता देता हूं आप लोगों को। हमारे से पहले बीआरएस के हुकूमत से पहले 10 साल लगातार कांग्रेस का हुकूमत था और 10 साल के कांग्रेस के हुकूमत में उन्होंने पैसा खर्च किया माइनॉरिटी डेवलपमेंट के लिए सिर्फ 900 करोड़ रुपया पूरे 10 साल में। ये हिसाब है, मेरा कोई स्टोरी नहीं है। लेकिन 10 साल में बीआरएस सरकार ने जो रकम खर्च किया वो 12,000 करोड़ है। उन्होंने 900 करोड़, हमारा 1200 करोड़, 12,000 करोड़। देखिए कितना फर्क है। हम क्या, इसलिए हम चाहते हैं हर तेलंगाना शहरी के चेहरे पर नूर आ जाए और उनके चेहरे पे मुस्कान रहे। वो चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, जो भी हो, सभी हमारे बेटे हैं, हमारे भाई बंधु है। तरक्की हर किसी का होना चाहिए। और मैं आप लोगों को वादा करता हूं, जब तक KCR जिंदा रहेगा तेलंगाना अमन पसंद रियासत रहेगा और सेक्युलर रियासत ही बने रहेगा। ये मेरा वादा है आपके साथ। तो इसीलिए मुद्दा लाख बुरा चाहा तो क्या होता, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। इंशाअल्लाह आप लोगों के दुआ से फिर एक बार मन-, मनोहर रेड्डी साहब जीत जाएंगे, फिर बीआरएस सरकार आ जाएंगे और अमन के साथ इस रियासत को सभी को साथ लेके हम साथ ले चलेंगे। इतना मैं आपको वायदा करता हूं। मैं आपसे रुखसत होता हूं।